नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा साहब सभी का पुनः स्वागत करता हूं मैं आदर्श कुमावत आपके अपने YouTube channel RAJASTHAN CLASSES पर। तो दोस्तों आज अपना जो मुख्य टॉपिक है ये है साहब प्रमुख दुर्ग, ठीक है। तो दोस्तों देखिएगा प्रमुख दुर्ग अपन अच्छे से पढ़ेंगे, अपने लेवल का पढ़ेंगे। ऐसा भी नहीं है कि अपन हाई लेवल का पढ़ेंगे, ऐसा भी नहीं है कि अपन बहुत कम लेवल का पढ़ेंगे। बिल्कुल दोस्तों अपने लेवल का बीएसटीसी और पीटीटी एग्जाम के लेवल का पढ़ेंगे, ठीक है। और पुलिस एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है और है जो अपना बिल्कुल चलिएगा दोस्तों देखिए विस्तार से अपन वन लाइनर के अनुसार, मतलब वन, वन लाइनर क्वेश्चन कैसे होते हैं उसके अनुसार भी करने की, पढ़ने की कोशिश करेंगे। और प्रतिदिन सुबह 9 बजे और सुबह शाम दोनों टाइम 9 बजे दोस्तों लाइव जरूर जुड़ा करें। यदि कोई भी भाई बहनें नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल प्रेस जरूर दबा दीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको प्रतिदिन सुबह 9 बजे शाम को 9 बजे मिलती है लाइव क्लासेज, जिसमें आपको बिल्कुल भरपूर आनंद आने वाला है यदि आप नए हैं तो, ठीक है ठीक है। चलिए दोस्तों आ जाइएगा सभी लाइव और आज की क्लास को अपन अच्छे से इंटरेस्टिंग टॉपिक को करते हैं स्टार्ट। और दोस्तों बता दूं आपको जो ये दुर्ग टॉपिक है ना, ये हर विद्यार्थी के लिए इंटरेस्टिंग टॉपिक रहता है, क्योंकि इसमें कई इतिहास की गाथाएं होती है, कई इतिहास की जो जो भी घटनाएं होती है वो यहाँ पर इसमें शामिल है। तो दोस्तों दरु दुर्ग जो है अपन अच्छे से पढ़ेंगे बिल्कुल, और बिल्कुल इंटरेस्टिंग टॉपिक आज बनेगा आपके लिए। तो बेहतर तैयारी करने के लिए सभी लाइव आ जाइएगा। आज हम पढ़ेंगे राजस्थान के दुर्ग, और दुर्ग दोस्तों होता क्या है। दुर्ग यदि एक शब्द में दोस्तों एक शब्द के लिए पूछा जाए आपको कि दुर्ग होता क्या है, जहां गमन करना दुर्गम हो। क्या होता है? जहां गमन करना दुर्गम हो, जहां गमन करना दुर्गम हो, दुर्गम हो। तो दोस्तों ये होता है दुर्ग का अर्थ। क्या होता है? जहां गमन करना दुर्गम हो। और जैसे कि इसकी संधि विच्छेद करें अपन तो दु प्लस गम, ठीक है। बिल्कुल दोस्तों ये चीज जरूर जरूर है जो ध्यान रखिएगा। अब अपन आगे बढ़ते हैं, उससे पहले थोड़ी सी है मैं आपसे बात करूंगा। जैसे कि अपना जो राजस्थान है, राजस्थान में दुर्गों का अत्यधिक महत्व रहा है स्टार्ट से, प्राचीन काल से। इस संबंध में दोस्तों प्राचीन मान्यता भी है कि यह जो गढ़ है, गड्ढी है, जैसे विरासत है, धरोहर मान लीजिए, ठीक है, वह साधन है जिसमें रहने से गढ़पति को अपनी सुरक्षा का भरोसा रहता था, विश्वास रहता था कि यह जो उसमें रहते हुए उसे बलवान शत्रु भी सहसा नहीं सकते थे, मतलब कि हरा नहीं सकते थे और कोई भी प्रकार की यहाँ पर दिक्कत नहीं आती थी। दुर्ग निर्माण की परंपरा दोस्तों वैसे हमारे राजस्थान या फिर देश की कर ली जाए, यहाँ प्राचीन काल से चली आ रही है, जिसका प्रमाण हमारे धर्म और नीति शास्त्र के ग्रंथ में भी है, ठीक है। और दोस्तों इस प्रकार से है जो अलग-अलग इसके विविध भेद भी है। और इस भेद के बारे में अगर दोस्तों बात करें, जैसे कि भेद किसके है, शुक्र नीति के, ठीक है। शुक्र नीति जो है उसके 9 भेद बताए गए और अलग-अलग दोस्तों कैसे, अब मैं आपको वो भी थोड़ी सी जानकारी दोस्तों दे देता हूं, अ, मतलब कि अपने दुर्ग स्टार्ट करने से पहले ये भी इंपॉर्टेंट है कि आपको, अ, डायरेक्टली पूछ लिया जाए कि ये दुर्ग जो है ना ये कौन सी श्रेणी में आता है। तो दोस्तों अपन दुर्ग की श्रेणी पहले देख लेते हैं, ठीक है। श्रेणी पहले देखेंगे साहब, बिल्कुल दुर्ग की श्रेणी आप पहले देखेंगे।
ठीक है, चलिएगा दोस्तों, देखिए थोड़ी सी पेन मिस्टेक हो सकती है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा यदि यहाँ पर आपको अच्छे से नहीं दिखे। और दोस्तों नोट्स मिल जाएंगे, चिंता मत करना, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले अपन बात करते हैं एरन दुर्ग की। एरन दुर्ग की दोस्तों अपन बात करें तो एरन दुर्ग जो है ऐसा दुर्ग जिसमें मार्ग खाई, कैसा दुर्ग, वैसे किसी को पता भी होगा दोस्तों, कुछ नया भी सीखने को मिलेगा, लास्ट तक बने रहिएगा बिल्कुल। और आपसे क्वेश्चन भी बीच में पूछे जाएंगे। ऐसा दुर्ग जिसके जिसके मार्ग खाई, कांटा तथा पत्थरों से दुर्गम बने हो, ऐसे दुर्ग जिसके मार्ग जो है, जिसके मार्ग है जो कैसे खाई, कांटा और है जो पत्थरों से दुर्गम बने हो, पत्थरों से दुर्गम बने हो। तो दोस्तों इस प्रकार से है जो ये दुर्ग कौन सा कहलाएगा, एरण दुर्ग कहलाएगा। कौन सा दोस्तों, एरण दुर्ग। कैसा, कांटा खाई इससे है जो रिलेटेड, पत्थरों से और कांटा खाई से रिलेटेड हो, वो दुर्ग क्या कहलाएगा, एरण दुर्ग कहलाएगा दोस्तों, ठीक है। अब अपन बात करते हैं पारिख दुर्ग के बारे में। देखिएगा दोस्तों ये श्रेणियां हैं, आपको ध्यान में रखनी है अच्छे से। अब देखिए पारिख का मतलब क्या होता है, खाई होता है, ठीक है, बिल्कुल दोस्तों खाई होता है। एरण, एरण जो अपन कहते हैं ना सामान्य भाषा में, जैसे कि एरण के अंदर ओरण कह सकते हो आप, एरण के जिसके अंदर ज्यादा क्या होते हैं, पेड़ होते हैं, ठीक है। इसी प्रकार जो है यहाँ पर जिसके मार्ग में खाई और कांटे हो, पत्थर भी हो, ठीक है, जहां पर दोस्तों कांटे भी आए तो कांटे किससे, पेड़ से ही होंगे ना, बिल्कुल दोस्तों। तो इस प्रकार से आपको ध्यान में रखना है, एरण दुर्ग जो होता है वो है जो जिसमें क्या होता है, खाई, कांटे और पत्थरों से बना होता है और उसके आसपास होते हैं, वैसे वो बना नहीं होता है। पारिक दोस्तों, पारिक का मतलब क्या होता है, केवल खाई होता है, जिसके चारों तरफ बड़ी बड़ी खाई है, बहुत बड़ी खाई हो, वो है जो पारिक दुर्ग की श्रेणी में इस दुर्ग को रखा गया है, पारिक श्रेणी में, ठीक है। चलिए दोस्तों अब अपन देखते हैं पारिध दुर्ग। दोस्तों एक पारिख अलग है और पारिध दुर्ग अलग है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर तो आप ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, मैं आगे क्वेश्चन करूंगा आपसे, ठीक है। ऐसा दुर्ग जिसे चारों तरफ ईंट पत्थर तथा मिट्टी से बनी बनी बड़ी दीवारों का परकोटा हो। तो दोस्तों ये अपन पारिध, पारिध का मतलब आप समझ लीजिए परकोटा, ठीक है। कितना ध्यान रखेंगे, बस इतना ध्यान रखेंगे, परकोटा किसी का भी बनाया जा सकता है, पत्थर का भी बनाया जा सकता है, मिट्टी का भी बना हो सकता है, ठीक है, बिल्कुल दोस्तों ध्यान रखिएगा। और अब अपन देखिए पारिध परकोटा, क्लियर, जो दुर्ग के चारों तरफ परकोटा बना हो वो पारिध दुर्ग कहलाता है। इसी प्रकार दोस्तों वन दुर्ग, वन दुर्ग ये पूर्ण अलग है दोस्तों, एरन दुर्ग से अलग है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये आप क्या कैसे ध्यान रखेंगे, दुर्ग जो बहुत बड़े बड़े कांटेदार वृक्षों के समूह से, मतलब कि वृक्ष यहाँ पर ज्यादा होते हैं दोस्तों। देखिए एरन दुर्ग में क्या होता है, केवल कांटे खाई और है जो मार्ग कैसे किससे होते हैं, कांटे और खाई के होते हैं। और इस वन दुर्ग की अपन बात करें तो वन दुर्ग जो दोस्तों जैसे कि इसमें जो बड़े बड़े कांटेदार वृक्षों के समूह से चारों तरफ ये दुर्ग घिरा हुआ होता है। जैसे कि इसका यदि आपको उदाहरण पूछा जाए तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे जिन्हें पता है वन दुर्ग की श्रेणी में कौन सा दुर्ग, यदि एक भी आपको उदाहरण दे देते हैं तो बहुत अच्छी बात है। बिल्कुल सभी भाई बहनें उदाहरण दे सकते हैं यहाँ पर कमेंट सेक्शन में। पर्सनल चैट्स आप बंद कीजिएगा, अब अपन पढ़ने स्टार्ट हो चुके हैं, है ना। बिल्कुल साथियों रणथंभौर दुर्ग हो जाएगा। जिन भी भाई बहनों ने यहाँ पर रणथंभौर दुर्ग लिखा है ना, बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड। तो दोस्तों देखिएगा रणथंभौर दुर्ग जो है वन दुर्ग की श्रेणी में आता है। तो इसी प्रकार अपन धन्व दुर्ग, धन्व दुर्ग है जो दोस्तों क्या होता है, धन्व दुर्ग का अर्थ ये होता है कि वह दुर्ग जिसके चारों तरफ बहुत दूर दूर तक है जो मरुभूमि फैली हो, क्या फैली हो, मरुभूमि फैली हो दोस्तों, उसे धन्व दुर्ग कहते हैं। तो इसका उदाहरण तो भाई बहनें सभी दे सकते हैं ना, कितना आसान क्वेश्चन है। मतलब कि ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि धन्व दुर्ग की श्रेणी में कौन सा, निम्न में से कौन सा दुर्ग आता है, तो दोस्तों क्या करेंगे आप वहां पर, आप वही करेंगे जो जैसलमेर है दोस्तों। बिल्कुल मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप वहां पर सही करेंगे, जैसलमेर का किला जिसे कहते हैं सोनारगढ़ किला। चलिए दोस्तों अब अपन बात करते हैं आगे, और आगे अपन बात करेंगे जल दुर्ग के बारे में। देखिएगा दोस्तों लास्ट तक बने रहिएगा, वापस से निवेदन करूंगा आपसे, क्योंकि जब तक आप वीडियो कहीं भी देखो, वीडियो आप क्लास आप कंप्लीट नहीं देखते ना, तब तक आपके कुछ समझ में नहीं आता है, ठीक है। और यदि कंप्लीट देखते हैं उसके बाद भी आपको समझ नहीं आए तो आप उसे इग्नोर कर सकते हैं, क्लियर। चलिए अब देखिएगा दोस्तों जल दुर्ग के बारे में बात करें तो वह दुर्ग जिसके चारों तरफ बहुत दूर दूर तक है को जो क्या होती है, जल राशि फैली होती है, मतलब कि दूर दूर तक है जो जल फैला हुआ होता है, ठीक है, वो है जो जल दुर्ग कहलाता है। अब देखिए दोस्तों ये ना आपको याद नहीं करने, बस समझना है कि धन्व दुर्ग क्या होता है, जहां पर मरुभूमि हो, वन दुर्ग जहां पर वन चारों तरफ बड़े बड़े वन हो, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार ही है जो ध्यान रखना है ज्यादा। अब आपको वो जरूर ध्यान रखना होगा कि कौन सा किला है जो किसकी किसका उदाहरण आते है ये। अब देखिए दोस्तों अपन अब देखते हैं गिरिदुर्ग के बारे में। गिरिदुर्ग क्या होता है, ठीक है। अब देखिए गिरिदुर्ग वो होता है जो एकांत में किसी ऊंची पहाड़ी पर बना हो। कितना आसान है, वह दुर्ग जो एकांत में किसी ऊंची पहाड़ी पर, आप इतना ध्यान रखेंगे गिरिदुर्ग का मतलब होता है ऊंची पहाड़ी पर बना होना। और गिरिदुर्ग की श्रेणी में कौन सा दुर्ग आता है दोस्तों, सभी भाई बहनें बताएंगे, जो कि इंपॉर्टेंट दुर्ग है, सबसे पहले पढ़ने वाले अपन, और उसका नाम है चित्तौड़ का किला दोस्तों। कौन सा? चित्तौड़ का किला। जी हाँ बिल्कुल ध्यान रखेंगे आप, अच्छे से ध्यान रखेंगे, ठीक है। गिरिदुर्ग की श्रेणी में चित्तौड़ का किला आता है जो कि ऊंची पहाड़ी पर बना हो। अच्छा देखिए दोस्तों, यदि आप लिख रहे हैं ना तो मैं जो बोल रहा हूं वो लिख सकते हैं, ऐसा नहीं कि जो मैं यहाँ पर लिख रहा हूं वही आप लिखेंगे। दोस्तों मैं कुछ चीजें यहाँ पर लिख भी नहीं रहा हूं, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, मैं जो बोल रहा हूं वो अच्छे से सुनिएगा, उसके बाद ही लिखेंगे आप। अच्छा दोस्तों अब अपन बात करते हैं सैन्य दुर्ग के बारे में। अच्छा मैंने ये बात नहीं की कि यह जो नौ प्रकार के नौ भेद है जो यहाँ पर शुक्र नीति ने बताए हैं कि यह जो दुर्ग नौ प्रकार के होते हैं, नौ श्रेणियों में विभक्त किए गए हैं। अच्छा दोस्तों अब अपन सैन्य दुर्ग के बारे में बात करते हैं।
तो ऐसा दुर्ग जो व्यूह रचना में चतुर वीरों से है जो व्याप्त होने से जो भी अभेद्य आक्रमण द्वारा मतलब अजय रहा हो, ठीक है, जैसे कि दोस्तों लोहागढ़ दुर्ग। तो इस प्रकार जो अच्छे से आपको ध्यान रखना है सैन्य दुर्ग, ठीक है। सैन्य दुर्ग का वापस से बताऊं क्या मतलब, कोई भी जब आक्रमण करते थे उस समय अजेय रहा, मतलब कि वो हारा नहीं, वो है जो सैन्य दुर्ग कहलाया दोस्तों। और व्यूह रचना किसकी थी, वो दुर्ग में जो चतुर वीरों की व्यूह रचना के कारण है जो वो सैन्य दुर्ग कहलाया। और दोस्तों लास्ट दुर्ग है सहाय दुर्ग। कौन सा? सहाय दुर्ग। और सभी भाई बहनें लिख सकते हैं यहाँ पर सहाय दुर्ग, वह दुर्ग जिसमें सूर व सहायक बांधव लोग एक साथ निवास करते थे, वो है जो सहाय दुर्ग कहलाता था दोस्तों। तो ये तो हो गए आपके दुर्ग के और श्रेणियों के प्रकार। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पर यह भी जरूर ध्यान रखें कि यह जो शुक्र नीति के अनुसार सर्वश्रेष्ठ कौन सा दुर्ग बताया गया है, तो दोस्तों सैन्य दुर्ग है जो शुक्र नीति के अनुसार बताया गया है, ठीक है। तो दोस्तों ये चीज भी है जो जरूर इंपॉर्टेंट रूप से आपको ध्यान में रखनी है। चलिए दोस्तों तो अपन है जो आगे बात करें तो अपन अब स्टार्ट करेंगे दुर्ग चित्तौड़गढ़ दुर्ग, ठीक है। चित्तौड़गढ़ दुर्ग को स्टार्ट करते हैं। वैसे जो अपन मेहरानगढ़ को करें तो भी अच्छा है, लेकिन चित्तौड़ दुर्ग के बारे में सबसे पहले अपन बात करेंगे चित्तौड़ दुर्ग के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों ध्यानपूर्वक पढ़िएगा अब यहाँ से, ठीक है। बिल्कुल दोस्तों दुर्ग से संबंधित ज़्यादा तो नहीं, बट एक या दो क्वेश्चन जरूर अपने एग्जाम में बन सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ज़्यादा तो नहीं बन सकते, बट एक या दो एग्जाम में जरूर बन सकते हैं क्वेश्चन। अच्छा देखिए दोस्तों चित्तौड़गढ़ दुर्ग के बारे में अपन बात करें तो वीरता और शौर्य की जो क्रीड़ा स्थली भी कह सकते हैं, ठीक है, और त्याग और बलिदान का पावन तीर्थ भी चित्तौड़ को कह सकते हैं। और चित्तौड़ को कहते हैं राजस्थान का गौरव। राजस्थान का गौरव दोस्तों सबसे पहले अपन बात करते हैं राजस्थान का गौरव किसे कहा जाता है, तो सभी भाई बहन यहाँ पर लिखेंगे चित्तौड़। वेरी गुड। चलिए दोस्तों आगे अपन बात करते हैं, आगे अपन बात करते हैं यहाँ दोस्तों यहाँ पर किसकी, चित्तौड़ के किले की। चित्तौड़ का दुर्ग कहाँ पर बना हुआ दोस्तों? चित्तौड़ का दुर्ग मेसा पठार पर बना है। चित्तौड़ दुर्ग कहाँ पर बना है? चित्तौड़ दुर्ग मेसा पठार पर बना है दोस्तों, मेसा पठार पर, ठीक है। और दोस्तों इस दुर्ग के बारे में बात करें तो इस दुर्ग के दिल्ली से मालवा और गुजरात जाने वाले मार्ग पर ये स्थित होने के कारण प्राचीन और मध्यकाल में इस दुर्ग का विशेष है जो महत्व था दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप है जो पूर्ण रूप से ध्यान रखेंगे। अब देखिए दोस्तों इसका है जो निर्माण किसने करवाया, मेवाड़ के इतिहास ग्रंथ वीर विनोद के अनुसार दोस्तों, किसके अनुसार? वीर विनोद के अनुसार, वीर विनोद के अनुसार है जो इसका निर्माण किसने करवाया, वीर विनोद के अनुसार इसका निर्माण मौर्य राजा सितरंग ने करवाया। किसने? मौर्य राजा चित्रांगद ने करवाया दोस्तों। किसने? चित्रांगद ने करवाया। बिल्कुल सभी बता सकते हैं यहाँ पर। इसका निर्माण मौर्य राजा चित्रांगद ने करवाया। इस किले का निर्माण करके इसका नाम है जो क्या रखा था दोस्तों? इसका नाम रखा था चित्रकूट रखा था दोस्तों। क्या रखा था? चित्रकूट रखा था। और उसी का अपभ्रंश जो बना वो बना चित्तौड़ बना। बिल्कुल दोस्तों, जिन्होंने भी यहाँ पर लिखा है चित्रांगद और चित्रकूट बिल्कुल सही हो जाएगा। और मेवाड़ में गुहिल वंश के जो संस्थापक रहे थे बप्पा रावल, और वे है जो स्टार्ट से गुहिल वंश के संस्थापक तो बप्पा रावल ही रहे थे दोस्तों, पता है सभी को, क्योंकि अपन ने इतिहास में पढ़ा है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो इतिहास में अपन ने पढ़ा ना, वो यहाँ पर रिपीट करने की कम कोशिश करूंगा, ठीक है, क्योंकि अपन पढ़ चुके हैं, बार बार पढ़ेंगे आपका है तो बिल्कुल आपको भी लगेगा कि बोरिंग है। अच्छा तो देखिए दोस्तों, मौर्य शासक जो थे लास्ट कौन थे वहां पर? मान मौर्य थे, ठीक है। और मान मौर्य को हरा कर है जो मान मौर्य को पराजित करके है जो इन्होंने आठवीं शताब्दी के लगभग है जो दुर्ग पर अधिकार किया था। किसने? संस्थापक जो थे कौन थे? बप्पा रावल थे, ठीक है। तो दोस्तों समझ गए ना, बप्पा रावल जो संस्थापक थे गुहिल वंश के, इन्होंने किसको हराया? मान मौर्य को। जो मान मौर्य कौन था? मौर्य वंश का शासक था। ये मौर्य राजा ही था जो चित्रांगद, ठीक है, इसी का वंशज, इसी के जो वंशज थे मान मौर्य, उसको हरा के है जो बप्पा रावल ने चित्तौड़गढ़ दुर्ग जीता था। अच्छा दोस्तों, आगे अपन देखते हैं। देखिए कवियों ने चित्तौड़गढ़ की माटी को सोने व चांदी से भी अधिक महंगा बताया। देखिए कैसे, आवे न सोनो ओल में हुए न चांदी होड़, रगत थाप मंदी रही माटी गढ़ चित्तौड़। तो दोस्तों एक बार वापस से बोल देता हूं मैं, वैसे आपको बस इस चीज को ध्यान में रखना है, वैसे ऐसा पूछा जाए या नहीं कंफर्म नहीं है। आवे न सोनो ओल में हुए न चांदी होड़, रगत थाप मंदी रही माटी गढ़ चित्तौड़, माटी गढ़ चित्तौड़। तो दोस्तों ये चीज आप जरूर एक बार ध्यान रखेंगे। वैसे एक कवि ने चित्तौड़ के दुर्ग को स्वर्ण की सीढ़ी माना है दोस्तों, और वो है जो यहाँ पर कवि का नाम नहीं है, और उसका जो यदि वो, वो बताऊं आपको श्लोक उसके बारे में जो लिखा हुआ है, तो दोस्तों ये है, सीधी सीढ़ी सुरनरी जिनरी कोयल जोड़, और गढ़ शिरोमणि जय गिणे ओ वो ही है चित्तौड़, ओ वो ही है चित्तौड़। तो दोस्तों चित्तौड़ के बारे में जितना कहें वो बहुत ही कम है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से यदि बात करें तो दोस्तों देश का सबसे विशाल दुर्ग कौन सा है क्षेत्रफल की दृष्टि से? क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे विशाल दुर्ग दोस्तों इसे ही कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज भी आप है जो जरूर है जो ध्यान रखेंगे। और अपन दोस्तों चित्तौड़ दुर्ग की बात करें, ठीक है, जो भी मैं बता रहा हूँ चित्तौड़गढ़ दुर्ग की बात कर रहा हूँ। और दोस्तों चित्तौड़गढ़ दुर्ग में जो देखिए शिल्प शास्त्र में वर्णित गिरी दुर्ग के मानक के आधार पर हुआ है दोस्तों। इसका है जो ये जो दुर्ग है ये कौन सा गिरी दुर्ग के रूप में इसे माना जाता है, किसमें? गिरी दुर्ग में।
ठीक है। अब देखिए दोस्तों ये चीज भी अवश्य रूप से आपको ध्यान में रखनी है, पूर्ण रूप से अच्छे से ध्यान में रखनी है कि दुर्ग में जो है, दुर्ग में प्रवेश के लिए उत्तर पूर्व और पश्चिम दिशा की ओर प्रवेश मार्ग है। कहां पर है? उत्तर पूर्व और पश्चिम दिशा की ओर, ये तीनों दिशाओं में इसमें प्रवेश मार्ग है दोस्तों, ठीक है। और पश्चिम दिशा में सात दरवाजे, किसमें? पश्चिम दिशा में, पश्चिम दिशा में सात दरवाजे हैं दोस्तों। और सात दरवाजे कौन कौन से, ये भी एक बार जरूर है। जो पाड़न पोल दरवाजा दोस्तों कहां पर है? पाड़न पोल दरवाजा यहां पर है। भैरव पोल दरवाजा कहां पर है दोस्तों? देखिए ये दरवाजों के बारे में भी पूछा जा सकता है एग्जाम की है, तो ये दरवाजे कहां कहां पर है, ठीक है। तो दोस्तों इसके नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, वैसे है जो आप इसे पढ़ सकते हैं, आज है जो पढ़ लीजिए, उसके बाद नोट्स भी आप पढ़ लेना, ठीक है। और अभी इसकी प्रश्नोत्तरी भी वैसे नहीं होने, होने वाली। जोड़ देखिए, जोड़ ला पोल, ठीक है, जोड़ ला पोल और लक्ष्मण पोल, और कौन सी पोल है? लक्ष्मण पोल। देखिए दोस्तों आपको यदि सारे नाम कहीं नहीं मिले तो दोस्तों मैं यहाँ पर लिखवा देता हूँ आपको सारे नाम। और दोस्तों ये जो नाम है ना ये श्रृंखला वाइज है। देखिए पाड़न पोल सबसे पहले है, उसके बाद है जो, जो दरवाजा है वो है भैरव पोल, उसके बाद है जो हनुमान पोल है, गणेश पोल है, जोड़ल, जोड़ला पोल है, लक्ष्मण पोल है और राम पोल है। तो दोस्तों देखिएगा यहाँ पर आपको रट-, ध्यान रखना है, ध्यानपूर्वक देखिए, पाड़न पोल, भैरव पोल, हनुमान पोल, गणेश पोल, जोड़ला पोल, लक्ष्मण पोल और राम पोल, ये च-, जो सात पोल हैं ये कहाँ पर है? दरवाजे है, ये कहाँ पर है? ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। याद रख सकते हैं तो बिल्कुल याद रखिएगा अच्छे से एक एक को, ठीक है। और दोस्तों एक चीज ये भी है जो आपको बता दूं, पूर्व में जो पोल है वो कौन सी है, ठीक है। ये है जो पश्चिम की पोल है दोस्तों, पश्चिम के दरवाजे, ये किसके? ये पश्चिम के दरवाजे दोस्तों। अब मैं आपसे बात करूंगा पूर्व के दरवाजों की, ठीक है। पूर्व में जो दोस्तों दरवाजा है वो है सूरज पोल, ठीक है। सूरज पोल है दोस्तों, कौन सी है? सूरज पोल, जिस दरवाजे का नाम है सूरज पोल है। और दोस्तों उत्तर की बात करें अपन, उत्तर में जो दरवाजा है वो है लखोटा बारी। क्या है? लखोटा बारी है दोस्तों। उत्तर में जो दरवाजा है ना उसका नाम है लखोटा बारी। और सूरज दुर्ग का जो सूरज पोल है ना वो दुर्ग का सबसे प्राचीन दरवाजा है दोस्तों। ऐसा क्वेश्चन दोस्तों इतना डीपली तो नहीं पूछा जा सकता, लेकिन ध्यान रखेंगे आप, आगे भी अपने काम आने वाली चीज है। सूरज पोल दुर्ग का सबसे प्राचीन दरवाजा है दोस्तों। सूरज पोल जो है ना ये दुर्ग का सबसे प्राचीन दरवाजा है, प्राचीन दरवाजा है, ठीक है। चलिए ये तो क्लियर हो गया साहब। अब आगे आगे दोस्तों दुर्ग की पोल के बाद रावत बाघ सिंह का स्मारक भी है, ठीक है। दुर्ग की पोल के बाद जो मुख्य पोल है उसके बाहर है जो क्या है, बाघ सिंह का स्मारक भी बना है। और दोस्तों मुख्य दरवाजा कौन सा है? मुख्य दरवाजा सूरज पोल है साहब, ठीक है। और इसके बाहर है जो क्या बना हुआ है, इसके बाहर जो बाघ सिंह, जो रावत बाघ सिंह थे, शहीद हुए थे रावत बाघ सिंह। और दोस्तों रावत बाघ सिंह का यहाँ पर क्या है, स्मारक है, ठीक है। चलिए दोस्तों ये चीज़ भी आपकी क्लियर हो गई। मैं ज़्यादा दोस्तों टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ आपको, देखिए जो जो इंपॉर्टेंट है वो बता रहा हूँ और आपको एक एक बार में ही समझना है, ठीक है। हो सका तो अपना आज एक किला ही हो पाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पर अपन बात करें तो केंद्रीय और महत्वपूर्ण जो स्थल है कौन कौन से, और यहाँ पर महत्वपूर्ण स्थल कौन से दोस्तों, गौमुख गौमुख कुंड है दोस्तों। क्या है? गौमुख कुंड यहाँ पर है, कहां पर है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में दोस्तों। साथ साथ में बता सकते हैं गौमुख कुंड भी यहीं पर है, ठीक है। और यहीं पर दोस्तों विजय स्तंभ भी है। क्या है? विजय स्तंभ भी यहीं पर है दोस्तों। अपन विजय स्तंभ के भी बारे में थोड़ी सी बात करेंगे जरूर दोस्तों, ठीक है। और ये अलग से बात करेंगे अवश्य। विजय स्तंभ भी है दोस्तों, यहाँ पर समिद्धेश्वर मंदिर भी है, समिद्धेश्वर मंदिर भी है दोस्तों। और ये है जो मोकल द्वारा है जो करवाया गया था इसका, ठीक है, इसका जीर्णोद्धार करवाया गया था, मोकल समिद्धेश्वर मंदिर कहते हैं जिसे। और दोस्तों कुंभ श्याम और महाराणा कुंभा के महल भी है, कुंभ श्याम मंदिर भी है यहाँ पर। कौन सा है? कुंभ श्याम मंदिर और महाराणा कुंभा, महाराणा कुंभा का है जो क्या है यहाँ पर महल है, महाराणा कुंभा का महल, ठीक है। तो दोस्तों ये चीज भी है जो इंपॉर्टेंट जो ध्यान रखनी है। चित्तौड़ दुर्ग में दोस्तों साके कितने हुए थे ये चीज आपको पता ही है, सभी को पता होना चाहिए। चित्तौड़ दुर्ग में दोस्तों तीन साके हुए थे। कितने हुए थे? चित्तौड़ दुर्ग में तीन साके हुए थे। कितने? तीन साके हुए थे। बिल्कुल सभी भाई बहनें बताएंगे यहाँ पर। और देखिएगा दोस्तों यहाँ पर यह चीज भी जरूर ध्यान रखें कि पहला साका कब हुआ था। अब देखिए सभी बता सकते हैं कि पहला साका कब हुआ था, पहला साका कब हुआ था। बिल्कुल दोस्तों सभी भाई बहनें बताएंगे। और <clears throat> यहाँ पर पहला साका दोस्तों कब हुआ था इसके बारे में अपन यहाँ पर पूर्ण रूप से बात कर लेते हैं। बिल्कुल जिन भी भाई बहनों ने यहाँ पर चुना था तेरह सौ तीन बिल्कुल होगा सही सही सभी का। और यहाँ पर है जो कौन थे दोस्तों साका करने वाला, जो युद्ध करने वाला कौन था? दिल्ली सुल्तान कौन था? अलाउद्दीन। सभी को पता है बिल्कुल दोस्तों, अपन इस साके के बारे में बात कर चुके हैं अपन अच्छे से विस्तार से। और राणा रतन सिंह की जो अनिंद्य सुंदरी रानी थी जिसका नाम था पद्मिनी, और उसको मुख्य जो कारण था वही था कि उसको पाने की अभिलाषा में ये जो आक्रमण किया गया था। और ये आक्रमण किसमें परिवर्तित हुआ? साके में परिवर्तित हो गया था साहब, ठीक है। तो अब अपन देखिए इसके बारे में बात करते हैं, इस युद्ध का जो वर्णन किस किस में। तो देखिए दोस्तों अलाउद्दीन का दरबारी कवि कौन था? अमीर खुसरो था लेखक। और ठीक है, किसका? अलाउद्दीन का कौन था? अमीर खुसरो। और अमीर खुसरो इस युद्ध में सुल्तान के साथ था, जिसने अपनी कृति, कृति कौन सी थी इसकी? ये इसके साथ में था अलाउद्दीन के साथ उस युद्ध में। और इसकी कृति थी तारीख अल्लाई। क्या? तारीख ए अल्लाई, तारीख ए अल्लाई में जो इसका विवरण पूरा लिखा हुआ है दोस्तों, ठीक है। वैसे जो पद्मावत में भी लिखा हुआ है, ठीक है, आ, लेकिन जो साथ में था उस समय आंखों देखा है, जो आंखों देखी घटना है जो अमीर खुसरो ने लिखी थी दोस्तों, ठीक है। चलिए अब अपन बात करते हैं आगे। महाराणा कुंभा के शासनकाल में दोस्तों चित्तौड़ की समृद्धि हुई, कीर्ति की प्रकाष्ठा भी प्र, प्र, मतलब कि कीर्ति जो है इसकी बहुत ज़्यादा से ज़्यादा हुई, ठीक है। और इसका जो शासनकाल, कुंभा का शासनकाल कब से कब रहा था, देखिए दोस्तों ये तो अपन पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी आपको मैं बता देता हूँ। चौदह से चौदह सौ अड़सठ तक है जो इसका शासनकाल आता। इसके शासनकाल में जो इन्होंने क्या क्या किया, धरोहर पर है जो मुख्य रूप से ध्यान दिया और इसीलिए तो इन्हें क्या कहा जाता है, स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है दोस्तों, स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है, कहा जाता है ना। बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पर कुंभा के और भी अन्य कई नाम है दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको नहीं बता सकता क्योंकि ये अपन बार बार नहीं पढ़ेंगे, पढ़ चुके हैं। और चित्तौड़ के इतिहास को वैसे देखा जाए तो बहुत ही, यदि एक साके के बारे में भी बात करें तो बहुत लंबा हो जाए। तो देखिए दोस्तों, वीर विनोद के अनुसार है जो कुंभा ने चित्तौड़ किले में एक कीर्ति स्तंभ बनवाया, ठीक है, विजय स्तंभ बनवाया, ये तो अपन ने बात कर ही ली है। और कुंभ श्याम मंदिर है, जैसे लक्ष्मीनाथ मंदिर है, रामकुंड इत्यादि है जो, ये सारे किसने बनवाए थे, ये कुंभा ने बनवाए दोस्तों। कुंभा द्वारा है जो और क्या क्या बना गया दोस्तों, ये वापस से मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। देखिए कुंभ श्याम मंदिर मैं आपको बता चुका हूँ, कुंभ श्याम मंदिर है, ठीक है। वैसे दोस्तों जो इंपॉर्टेंट है वही है जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। और लक्ष्मीनाथ मंदिर, क्या लक्ष्मीनाथ मंदिर, ठीक है। और कौन सा और है जो रामकुंड, और क्या बनाया, और है जो इनके द्वारा विजय स्तंभ भी बनाया गया, विजय स्तंभ दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज है जो बिल्कुल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। और दोस्तों विजय स्तंभ के बारे में आपको पहले भी है जो बता चुका हूं अच्छे से, ठीक है। तो आप में से किसी ने है ना इतिहास नहीं पढ़ा है अभी तक, और वैसे इतिहास की आपको आज पीडीएफ भी मिल गई है, तो पीडीएफ को अच्छे से पढ़ लेना दोस्तों। और यदि आपने क्लास नहीं देखी है तो क्लास भी जरूर देख लीजिएगा अच्छे से दोस्तों, ठीक है। चलिए अब अपन आगे बात करते हैं दोस्तों। और दोस्तों अपन विजय स्तंभ की बात करें तो विजय स्तंभ जो है महाराणा कुंभा ने कब बनवाया था, सारंगपुर पर है जो, सारंगपुर के पास जो इसका युद्ध हुआ था, किसके साथ हुआ था, मांडू सुल्तान महमूद से हुआ था, जो कि सत्रह सौ सैंतीस में हुआ था। उस युद्ध में जीतने के उपलक्ष्य में यह जो कीर्ति स्तंभ को या विजय स्तंभ को इसका निर्माण करवाया था दोस्तों। निर्माण कब से कब ये कंप्लीट हुआ था दोस्तों, चौदह सौ चालीस से। कीर्ति स्तंभ के निर्माण की बात करें चौदह सौ चालीस से चौदह सौ अड़तालीस तक है जो कीर्ति स्तंभ का निर्माण हुआ था दोस्तों, ठीक है। ये चीज ध्यान रखेंगे रखेंगे। और दोस्तों भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश भी कहा जाता है किसे, इसे जो भारतीय मूर्तिकला का, भारतीय मूर्तिकला का मूर्तिकला का विश्वकोश भी कहा जाता है। तो ये चीज जरूर आप है जो ध्यान रखेंगे। और दोस्तों इसी के साथ साथ है जो ये संपूर्ण देवी देवताओं की मूर्तियां और शैलियां यहाँ पर अंकित है, इसीलिए इसे जो भारतीय मूर्तिकला का है जो आ, कहा जाता है विश्वकोश। और देखिए दोस्तों यहाँ पर इसकी कुल ऊंचाई जो है, कुल ऊंचाई की बात करें तो कितनी है सभी बता सकते हैं। कुल इसकी ऊंचाई है एक सौ बीस फीट और इसमें कितनी है, कुल नौ मंजिलें हैं दोस्तों, ठीक है। ये कितना है कुल ऊंचाई में, ये कुल है जो नौ मंजिल ऊंचाई में स्थित है दोस्तों। अब अपन आगे बात करते हैं, पहले साके की अपन ने बात करते ही बीच में है जो अपन ने महाराणा कुंभा के बारे में बात कर ली। अब देखिएगा दोस्तों चित्तौड़ के दूसरे साके में के बारे में बात करते हैं।
चित्तौड़ के दूसरे साके के बारे में बात करें तो दोस्तों दूसरा साका जो हुआ था 1534 में हुआ था। कब हुआ था? 1534 में। ध्यान रखेंगे दूसरा साका 1534 में, पहला साका 1303 में हुआ, जो दोस्तों रतन सिंह और उस समय जो उनकी रानी थी पद्मिनी और किसके बीच? अलाउद्दीन खिलजी के बीच हुआ। अब देखिए दोस्तों 1534 में दूसरा साका किस किस के मध्य हुआ? ये हुआ गुजरात के सुल्तान किसके साथ? गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह। गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह वो है जो किसके, देखिए यहाँ पर है जो उस समय कौन था दोस्तों? विक्रमादित्य था, ठीक है। शासक कौन था? विक्रमादित्य था। और वो है जो विक्रमादित्य उस समय छोटे थे और उस समय जो राजमाता थी वो कौन थी? राजमाता हाड़ी रानी कर्मावती। हाड़ी रानी कर्मावती उस समय राजमाता थी दोस्तों, ये चीज जरूर ध्यान रखेंगे, ठीक है। और सैकड़ों वीरांगनाओं ने यहाँ पर जौहर की ज्वाला प्रज्वलित कर अपने प्राणों की आहुति भी दी थी। तो दोस्तों ये चीज जरूर इतना ध्यान रखेंगे। अब है जो इसके बारे में अपन विस्तार से बात नहीं करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों अब अपन देखते हैं आगे, आगे बात करते हैं तीसरे साके की ओर। और तीसरा साका दोस्तों हुआ था, तीसरा साका ध्यान रखेंगे दोस्तों, ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। मैं जो बिल्कुल आपको कंप्लीट है जो आज चित्तौड़ का चित्तौड़ का जो भी है ना, चित्तौड़ से रिलेटेड जो भी डिटेल है अपनी वो पूरी अपन पढ़ेंगे। और देखिए दोस्तों चित्तौड़ का जो तीसरा साका हुआ वो हुआ पंद्रह सौ छठसठ में। और जब मुगल बादशाह अकबर ने चित्तौड़ के महाराणा उदय सिंह पर आक्रमण किया और है जो उसमें जयमल राठौड़ और पत्ता, जयमल पत्ता आपने पढ़ा ही होगा। अब जयमल था राठौड़ और पत्ता था सिसोदिया, दोनों है जो सैनिक यहाँ पर शहीद हुए। कौन कौन? जयमल पत्ता, जयमल राठौड़, पत्ता सिसोदिया, ये दोनों यहाँ पर क्या हुए? शहीद हुए दोस्तों, वीरगति को प्राप्त हुए, ठीक है। और ये तीसरा साका हुआ किस किस के बीच में? उदय सिंह और अकबर के बीच में, उदय सिंह और अकबर के बीच में, ठीक है, उदय सिंह और अकबर के बीच में। क्लियर? चलिए तो दोस्तों ये चीज है जो बस यहाँ तक थी साकों के बारे में। अब अपन बात करते हैं, देखिए दोस्तों वैसे तो जो है जयमल राठौड़ और पत्ता जो सिसोदिया थे उनकी वीरता पर मुग्ध होकर जो है अकबर ने कहां पर मूर्तियां बनाई? आगरा, आगरा के किले पर, आगरा के किले के प्रवेश द्वार पर दोस्तों, आगरा के किले के किले के प्रवेश द्वार पर, प्रवेश द्वार पर है जो किसकी मूर्तियां बनाई दोस्तों? संगमरमर की मूर्तियां स्थापित की, जो कि किस पर? हाथी पर सवार संगमरमर की मूर्तियां स्थापित की। किसकी की गई? जयमल जयमल राठौड़ और पत्ता सिसोदिया की वीरता पर मुग्ध होकर है जो अकबर ने इसकी मूर्तियां यहाँ पर स्थापित की। तो दोस्तों ये चीज भी है जो जरूर ध्यान रखेंगे। अब देखिए दोस्तों रावत बाघ सिंह चित्तौड़गढ़ के दूसरे साके के समय मुगल शासक बहादुर शाह से लड़ते हुए समय शहीद हुए थे। कौन? रावत बाघ सिंह। रावत बाघ सिंह है जो किससे? दूसरे साके में दोस्तों, जो अपन ने बाघ सिंह का देखा ना सूरजपोल के बाहर उनकी छतरी जो बनी हुई है, उनका स्मारक बना हुआ है, उसी प्रकार जो है बाघ सिंह जो है शहीद कहां पर हुए थे? दूसरे साके में शहीद हुए थे।
ठीक है, तो दोस्तों ये चीज जरूर ध्यान रखेंगे। और इस दुर्ग के अंदर है जो दोस्तों जयमल और कल्ला राठौड़ की छतरियां भी बनी हुई है। इस दुर्ग में जयमल राठौड़, तो दोस्तों देखिए ये है जो ये छतरियां जो है ये ध्यान रखेंगे। ऐसा पूछा जाए कि ये जो जयमल राठौड़ और कल्ला राठौड़ की छतरी कहां पर बनी हुई है, तो आप क्या क्या जवाब देंगे? बिल्कुल चित्तौड़गढ़ दुर्ग, या फिर चित्तौड़गढ़ जिला पूछा जाए तो चित्तौड़गढ़ करेंगे कल्ला राठौड़। चलिए दोस्तों इन दोनों की छतरियां है जो कहां पर है? दुर्ग में। चलिए तो दोस्तों देखिए सातवां और अंतिम जो दर, दरवाजा है ना रामपोल, रामपोल की बात की थी अपन ने, सातवां जो पश्चिम में है, सातवां जो अंतिम दरवाजा है। और दोस्तों इसके सामने मेवाड़ के आमेर ठिकाने के पत्ता सिसोदिया का स्मारक बना हुआ है, जो कि ये पत्ता सिसोदिया कौन थे? मेवाड़ के आमेर ठिकाने के थे। और दोस्तों इनका यहाँ पर बना हुआ है स्मारक। चलिए दोस्तों तो ये चीज है जो बिल्कुल आसानी से आप ध्यान रख सकते हैं। तो दोस्तों अपन आगे बढ़ते हैं, आगे है जो और क्या क्या यहाँ पर इस दुर्ग में किसके बारे में है जो अपन बात करते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर है जो वो अपन ने कीर्ति स्तंभ की बात कर ली है। वैसे आपसे बात करूं कीर्ति स्तंभ की तो दोस्तों जैन कीर्ति स्तंभ है जो सात मंजिला जैन कीर्ति स्तंभ भी है यहाँ पर। किले की पूरी प्राचीर के निकट है जो ये क्या है यहाँ पर एक सात मंजिला जैन कीर्ति स्तंभ है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर है जो मैं लिख देता हूँ जैन कीर्ति स्तंभ। ये कितना है दोस्तों? ये सात मंजिला है, ठीक है। कितना है? सात मंजिला है। और जिसका है जो निर्माण किसने करवाया था? जो दोस्तों जीजा शाह द्वारा आदिनाथ का स्मारक यहाँ पर बताया जाता है। क्या? जो जीजा शाह द्वारा निर्मित आदिनाथ का स्मारक बताया जाता है। तो देखिए दोस्तों आदिनाथ, आदिनाथ का स्मारक और है जो किसके द्वारा? जीजा शाह द्वारा बनवाया गया। किसके द्वारा? जीजा शाह द्वारा, सेठ जीजा शाह द्वारा बनाया गया। ये जो जैन कीर्ति स्तंभ की बात करें उस विजय स्तंभ की अपन यहाँ पर बात नहीं कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर है जो बिल्कुल आप अच्छे से ध्यान रखेंगे। और कीर्ति स्तंभ विजय स्तंभ की अपन बात करें ना तो दोस्तों उसके जो कौन थे प्रशस्ति के जो रचयिता कौन थे दोस्तों? प्रशस्ति की बात करें, ठीक है। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता कौन थे दोस्तों? कवि अत्रि थे। कौन थे? कवि अत्रि थे। और है जो उनका कवि अत्रि किसके? कीर्ति स्तंभ के, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के दोस्तों। आपको लिखना नहीं है दोस्तों, मैं आपको है जो अलग से बिल्कुल एक इसकी पीडीएफ दे दूंगा, आप अच्छे से ध्यान रख के है जो पढ़ सकते हैं। देखिए कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता कौन है? कवि अत्रि है दोस्तों, ठीक है। जैन कीर्ति स्तंभ की बात नहीं कर रहे अपन, है जो बात करें कीर्ति स्तंभ की ओनली। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता दोस्तों कवि अत्रि, और इनकी मृत्यु हो जाने के बाद इनका जो पूर्ण जो कार्य किया था वो कवि महेश ने किया था, ठीक है। और दोस्तों अगर पूछा जाए आपको कि कीर्ति स्तंभ के जो वास्तुकार कौन थे, तो दोस्तों क्या करेंगे आप? जैता ठीक है, जैता और इनके पुत्र कौन थे? तीन पुत्र थे और इनके तीन पुत्र थे नापा, पोमा और पूंजा। नापा, पोमा और पूंजा दोस्तों अपन कई बार पढ़ चुके हैं ये, और अब है जो यहाँ पर बिल्कुल इतना ही बताऊंगा। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे अपन बात करते हैं कि इस स्तंभ की दो तीन बार बात हो चुकी है। ठीक है, आगे अपन बात करते हैं दोस्तों इस दुर्ग के बारे में और है जो क्या क्या है दोस्तों। चित्रांग मोरी तालाब है इस दुर्ग में। कौन सा? चित्रांग मोरी, चित्रांग मोरी जो है तालाब है इस दुर्ग में। ठीक है, बिल्कुल हो गया ये भी। और क्या है? और है जो भीमलत तालाब भी है, भीमलत दोस्तों, भीमलत तालाब कहाँ पर है? भीमलत तालाब कौन से दुर्ग में? ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए आपसे तो क्या करेंगे? बिल्कुल है जो अच्छे से इसी दुर्ग का आप करेंगे। और दोस्तों दुर्ग के अन्य महलों की बात करें, दुर्ग के अन्य महल, दुर्ग के अन्य महल कौन कौन से दोस्तों, ये भी अपन बात कर लेते हैं। ठीक है, और दोस्तों जो इंपॉर्टेंट है वही बात करेंगे। यहाँ पर अन्य जो महल है दोस्तों, भामाशाह की हवेली है। ठीक है, क्या है भामाशाह की हवेली। और क्या है साहब यहाँ पर? और है जो हिंगलू आहाड़ा के महल। तो दोस्तों कुछ नया भी सीखने को आपको मिलेगा यहाँ पर। हिंगलू आहाड़ा के महल, हिंगलू आहाड़ा के महल कहाँ पर है दोस्तों? आहाड़ा के महल, तो ये है जो दोस्तों कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ में है। बहुत अच्छे। चलिए श्रृंगार संवरी भी कहाँ पर है? श्रृंगार संवरी, तो दोस्तों श्रृंगार या फिर श्रृंगार भी कह सकते हैं, श्रृंगार संवरी। ठीक है, श्रृंगार संवरी या श्रृंगार एक ही चीज है, वैसे अपभ्रंश शब्द है, श्रृंगार संवरी हो गया। तो ये कहाँ पर है दोस्तों? ये चीजें आपको ध्यान रखनी है कि ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग में है और चित्तौड़गढ़ दुर्ग की अपन बात कर रहे हैं। और इसके साथ साथ और दोस्तों क्या है? फतेह प्रकाश महल है यहाँ पर। कौन सा? फतेह प्रकाश महल। फतेह प्रकाश महल कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में दोस्तों। ठीक है, और कौन सा महल है यहाँ पर? और है जो मीरा मंदिर भी है दोस्तों। ठीक है, मीरा मंदिर कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में बिल्कुल है सब। ठीक है, और क्या है? और है जो गोरा बादल का महल है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये गोरा बादल का महल है। बिल्कुल दोस्तों यहाँ तक है जो आपका हो गया है कंप्लीट। अब दोस्तों जाली बावड़ी ये भी है जो इसी दुर्ग में स्थित है, जो कि उदय सिंह की रानी जो थी जाली रानी, उसके द्वारा निर्मित थी दोस्तों। कौन सी रानी? जाली बावड़ी। ठीक है, कौन सी? जाली बावड़ी दोस्तों, ये भी है जो इसी दुर्ग में स्थित है। जो चीजें आपको ध्यान नहीं थी वो यहाँ पर बिल्कुल क्लियर करेंगे। और दोस्तों कर्नल जेम्स टॉड ने विजय स्तंभ के बारे में क्या लिखा था, ये चीज एक बार क्लियर करेंगे। बिल्कुल एक एक बार ही बता रहा हूं आपको क्या कहा था दोस्तों, लिख सकते हैं कोई भी भाई बहन है बिल्कुल इसके बारे में लिख सकते हैं कि कर्नल जेम्स टॉड ने विजय स्तंभ के बारे में क्या कहा था। तो दोस्तों कर्नल जेम्स टॉड ने विजय स्तंभ के बारे में यह कहा था कि यह जो दिल्ली, दोस्तों मैं लिख रहा हूं यहां पर, दिल्ली की कुतुब मीनार दिल्ली की कुतुब मीनार भले ही ऊंची हो, क्या हो, भले ही ऊंची हो, दिल्ली की कुतुब मीनार भले ही ऊंची हो, लेकिन पर पर है जो विजय स्तंभ, पर विजय स्तंभ जो है क्या है, पर विजय स्तंभ की कारीगरी सबसे बढ़कर है। विजय स्तंभ की कारीगरी कारीगरी सबसे बढ़कर है, सबसे बढ़कर है। दोस्तों ये किसने कहा था? ये कर्नल जेम्स टॉड ने कहा था। मैं यहाँ पर ऐसे लिख रहा हूँ जैसे आपको थोड़ा सा अच्छे से नहीं दिख रहा है, बट है जो बिल्कुल ध्यान रखेंगे। दिल्ली की कुतुब कुतुब मीनार भले ही ऊंची हो, पर विजय स्तंभ की कारीगरी जो है सबसे बढ़कर है। चलिए दोस्तों अब अपन देखते हैं आगे। और दोस्तों आगे अपन बात करें तो यहाँ पर है जो देखिए जो इंपॉर्टेंट है वही आपको मैं बता रहा हूँ, फैक्ट जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों दुर्ग के बारे में एक ब्रितानी पुराविद सर ह्यूज जो थे, नाम था उसका ह्यूज केसन, और उन्होंने ये कहा था कि ये जो चित्तौड़ के सुनसान परित्यक्त, चित्तौड़ के चित्तौड़ के सुन सुनसान परित्यक्त किले में, मतलब कि सुनसान किले में विचरण करते समय, सुनसान किले में विचरण करते समय विचरण करते समय जो क्या कहा था कि मुझे ऐसा लगा मानो मैं किसी भीम का जहाज की छत पर चल रहा हूं। समय जो उन्हें क्या लगा कि जैसे मैं मानो जैसे मैं किसी मैं किसी भीम का जहाज की छत पर चल रहा हूं, मैं किसी भीम का जहाज की छत पर चल रहा हूं। तो दोस्तों ये तो है जो अपना हो गया इतना यहाँ तक, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर यदि अपन चित्तौड़ के साहित्य के बारे में इतनी बात करें, चित्तौड़ साहित्य इस दुर्ग, देखिए चित्तौड़, हाँ इस दुर्ग के साहित्य के बारे में इतना इतिहास जो रचा गया है, साहित्य रचा गया है कि जो शायद ही विश्व के किसी और अन्य दुर्ग के बारे में हो। तो दोस्तों इतनी अपन बात नहीं करेंगे, लेकिन जो जो इंपॉर्टेंट है वही है जो मैंने पहले से ही बता दिया कि वो अपन बात करेंगे, ठीक है। और देखिए दोस्तों यहाँ पर यदि आपको प्रश्न कर लिया जाए कि गाड़िया लोहार जो है, गाड़िया लोहार जो है किस दुर्ग से संबंधित है, या फिर किस जिले से संबंधित है, या फिर किस जो वंश, राजवंश से संबंधित है, तो दोस्तों गाड़िया लोहार भी है जो इसी इन्हीं इसी चित्तौड़गढ़ के किले से संबंधित है। दोस्तों ध्यान रखेंगे ना आप बिल्कुल अच्छे से दोस्तों ध्यान रखिएगा ये। और दोस्तों उस समय जो चित्तौड़गढ़ किले पर जो पराधीन हो गया था, जो किसके चित्तौड़ जो किला पराधीन हो गया था, उस समय कहा भी जाता है, एक शिलालेख के अनुसार कहा भी गया है कि यह जो इन्होंने जो प्रतिज्ञाएं ली थी, क्या क्या प्रतिज्ञाएं ली थी कि जो हम दुर्ग पर नहीं चढ़ेंगे, दुर्ग पर नहीं चढ़ेंगे, इस दुर्ग पर नहीं चढ़ेंगे, दुर्ग पर नहीं चढ़ेंगे, ये हो गया, ठीक है। और क्या प्रतिज्ञा ली थी? और ली थी कि घर बनाकर नहीं रहेंगे, घर बनाकर नहीं रहेंगे। तो दोस्तों ये प्रतिज्ञाएं किसकी थी? गाड़िया लोहार की थी, ठीक है। तो ये जो आप जरूर है जो अच्छे से ध्यान रखेंगे कि ये जो किससे रिलेटेड है, घर बनाकर नहीं रहेंगे। और दोस्तों मैं यहाँ पर नहीं लिख रहा हूँ, आप जरूर सुन सकते हैं। खाट पर नहीं सोएंगे, दीपक नहीं जलाएंगे, पीने, पीने के लिए पानी खींचने का रच्चा नहीं रखेंगे। तो दोस्तों ये इस प्रकार की इन्होंने प्रतिज्ञाएं ली थी छोड़ते समय। किसको? लोहारों ने दुर्ग छोड़ते समय जो प्रतिज्ञाएं ली थी। तो दोस्तों ये चीज़ें बिल्कुल इंपॉर्टेंट जो है वो मैंने आपको बता दी है। और जो जो और भी मुझे इंपॉर्टेंट लगी तो वो मैं आपको कहाँ पर नोट्स में प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। नोट्स आपको जैसे आज मिले हैं ना ऐसे ही आपको और भी आगे मिल जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर है जो अभी प्रश्नोत्तरी अपनी होनी है, प्रश्नोत्तरी में अच्छे से बिल्कुल क्लियर कर लेंगे। किसी को लग रहा है कि यह जो काफ़ी है जो अपना छूट गया है, तो दोस्तों देखिए अपन पढ़ क्या रहे हैं, दुर्ग पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब दुर्ग के बारे में जो जो तथ्य थे वो तो अपन ने यहाँ पर नॉर्मली देख लिए। अब आगे अपन पढ़ेंगे रणथंभौर दुर्ग और मेहरानगढ़ दुर्ग, दो तीन जितने भी होंगे दोस्तों अपन है जो इतनी जल्दबाजी भी नहीं करेंगे क्योंकि अपना सिलेबस बाकी तो कंप्लीट हो ही गया है। जो जो इंपॉर्टेंट है वो है जो अब अपन पढ़ेंगे। तो ऐसा है दोस्तों, ये है जो बिल्कुल अच्छे से ध्यानपूर्वक पढ़ लिया आपने तो अच्छा है। और अब आपको नोट्स मिल जाएंगे, नोट्स में से आप पढ़ लेना और जो कुछ तथ्य रह गया वो प्रश्नोत्तरी में पढ़ लेंगे, ये मैं आपको बता चुका हूँ। तो दोस्तों इसी प्रकार है जो आप अपने चैनल के साथ RAJASTHAN CLASSES के साथ बने रहिएगा। और आप सभी का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। और कल सुबह आपके लिए आने वाली है रीजनिंग की क्लास, और आज शाम को अपन पढ़ेंगे क्या, शिक्षण अभिक्षमता दोस्तों, ठीक है। तो आप सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। और दोस्तों लाइक कर दीजिएगा सभी, है ना, मैं जाते वक्त कह रहा हूँ लाइक जरूर कर दीजिएगा, लाइक नहीं करते आप लोग लाइक कर दीजिए यार, और शेयर भी जरूर कर देना सबको, ठीक है। धन्यवाद।